आज मैं आपसे 20 ग्राम धागे से वो भी एक घंटे के अंदर अंदर बनने वाला बहुत ही सुंदर सा topi banane ka tarika लेकर आई हूँ Dipa knitting channel में। ये topi 6 मंथ से लेकर एक दो साल के बेबी के लिए आप बना सकते हैं और ये आप आसानी से किसी भी साइज में भी बना सकते हैं, इसलिए मैं ये सुंदर और आसान topi banane ka tarika आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। ये फोल्ड करके भी इस तरीके से लगा सकते हैं और ये बिना फोल्ड का भी बहुत ही सुंदर नजर आता है। आइए देखते हैं ये किस तरीके से बनानी है। इसके लिए थ्री पला का धागा और नाइन नंबर का सिलाई का यूज कर रही हूँ। अब देखिए इसका ऊपर आपको 36 फंदे डालना है। साइज का हिसाब से फंदे आप कम ज़्यादा करा सकती हैं। अब देखिए इसकी ये सीधी साइड है, सीधी साइड से इसका ऊपर आपको सारी फंदे उल्टी बिना बिनना है। बनाने का तरीका बहुत ही ईजी है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी जरूर ट्राई कर दोस्तों शेयर करना मत भूलिए। अब देखिए सारी फंदे उल्टी बिनकर मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। सीधी साइड से सारी फंदे उल्टी बिनने के बाद धागे पीछे लेकर जाना है। लास्ट में फिर आपको दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक बीन देना है। सीधी साइड से इस तरीके से दो फंदे दो का एक करते हुए लास्ट का एक फंदे घटाने के बाद अब देखिए इसका बैक साइड से इसका ऊपर आपको डिजाइन चेंज करके बिनना है। मतलब बैक साइड से हम इसका ऊपर डिजाइन चेंज करके बिनेंगे सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनकर बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। बैक साइड से सारी फंदे इस तरीके से उल्टी बिनने के बाद अब देखिए इसकी सीधी साइड से सीधी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना सारी फंदे सीधी सीधी इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक, इस तरीके से दो सीधी का डिजाइन इसका सीधी में बनने के बाद इसका बैक साइड में देखिए दो धारी का डिजाइन इतनी होने के बाद बैक साइड से आपको डिजाइन चेंज करना है। फिर फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से फिर आपको सारी फंदे सीधी सीधी। अब देखिए इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से इस तरीके से बिनने के बाद अब देखिए इसकी सीधी साइड में सीधी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर यहाँ से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिनना है। मतलब आपको दो धारी वाला डिजाइन दो सीधी वाला डिजाइन इसी तरीके से आपको बिनते हुए इसका ऊपर बनानी है। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में फिर दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक। अब देखिए सीधी में दो धारी वाला डिजाइन बन चुका है। बैक साइड से आपको डिजाइन चेंज करना है। बैक साइड से फिर आपको सारी फंदे उल्टे बिनाई। प्रत्येक बैक साइड से हम इसी तरीके से डिजाइन चेंज करके बिनेंगे। अब देखिए मैं इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। ये इसका बैक साइड है। देखिए फिर इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना फिर ये साइड से आपको सारी फंदे सीधी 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 साइड से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में फिर आपको दो फंदे दो का एक, प्रत्येक सीधी साइड से इसी तरीके से दो फंदे दो का एक बिनते हुए फंदे घटानी है और बैक साइड से आपको डिजाइन चेंज करके बिनना है। बैक साइड से देखिए सारी फंदे सीधी सीधी बिनेंगे। फिर सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर सारी फंदे उल्टी बिनाई।
इसी तरीके से सारी फंदे उल्टी बुनकर मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। फिर धागे पीछे लास्ट में दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक। देखिए ये इस तरीके से एक दो, दो धारी वाला डिजाइन, फिर दो सीधी वाला डिजाइन, दो धारी वाला डिजाइन, दो सीधी वाला डिजाइन, दो धारी वाला डिजाइन, इस तरीके से आपको बनानी है। इतनी होने के बाद इसका ऊपर आपको थोड़ी अलग से बिनाई बिनना है। अगर ये छोटा और बड़ा साइज का बनाना चाहते हैं तो छत्तीस फंदे की जगह फंदे कम ज़्यादा करा सकते हैं। किस तरीके से बनानी है मैं बाद में बताऊंगी। देखिए बैक साइड से इस तरीके से इतनी होने के बाद थोड़ी अलग से बिनाई बिनना है। बैक साइड से हम इसका ऊपर डिजाइन चेंज करेंगे। सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। अब देखिए ये बैक साइड इस तरीके से बिनने के बाद फिर इसकी सीधी साइड से दिखा रही हूँ। सीधी साइड से इसका ऊपर फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा बिनाई, धागे पीछे एक फंदा सीधा, इसी तरीके से आपको बिनना है, एक सीधी एक उल्टी बिनते हुए। अब देखिए इसी बात को रिपीट करते हुए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। लास्ट में दो फंदे डालने के बाद फिर दो फंदे दो का एक, इस तरीके से सीधी साइड से फंदे घटाकर बिनेंगे। अब देखिए इसका बैक साइड से डिजाइन चेंज करना है। देखिए उल्टी वाला बिना बिना, सीधी वाला सीधी बिना, धागा अपनी और उल्टी वाला बिना बिना, सीधी वाला सीधी बिना, इसी बात को रिपीट करते हुए आप इसका ऊपर डिजाइन बनाइएगा, एक बिना बिना एक सीधी बिनाई। अब देखिए मैं इसी तरीके से बिनते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। धागा अपने और उल्टी वाला बिना बिना, सीधी वाला सीधी बिनाई, लास्ट का एक फंदा उल्टा, इस तरीके से आपको बनानी है। बैक साइड से इस तरीके से बिनने के बाद आप देखिए सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना एक फंदा उल्टा, धागे पीछे सीधी और आगे का एक फंदे लेकर दो फंदे दो का एक, फिर उल्टी वाला उल्टी बिनाई, धागे पीछे सीधी और आगे का एक फंदे लेकर दो फंदे दो का एक, इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बिनना है। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, एक फंदा उल्टा, लास्ट में देखिए एक डिजाइन का और आगे का एक फंदे लेकर दो फंदे दो का एक, मतलब इसमें हम दो फंदे दो का एक बिनते हुए लास्ट में फंदे घटाएंगे। अब बैक साइड से देखिए सीधी वाला सीधी, धागा आपने और उल्टी में बिना बिना सीधी वाला सीधी बिना, धागा आपने और उल्टी वाला बिना बिना सीधी वाला सीधी बिना, इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बिनना है। अब देखिए लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए फिर सीधी साइड से, ये इसकी सीधी साइड है, सीधी साइड में एक फंदा उल्टा, धागे पीछे सीधी और आगे का एक फंदे लेकर दो फंदे दो का एक, इसी बात को आपको रिपीट करनी है। दो फंदे एक साथ, उल्टी में उल्टी बिनाई, इस तरीके से दो फंदे एक साथ, लास्ट में दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक, इस तरीके से आपको बीनना है। छत्तीस फंदे में चौदह फंदे घटानी है, बाईस फंदे रहने तक, इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए बीनते आ रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना, धागा अपनी ओर उल्टी वाला उल्टी बिनाई, धागे पीछे दो फंदे एक साथ, धागा अपने उल्टी वाला उल्टी बिनाई, धागे पीछे दो फंदे एक साथ। इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बीनना है। देखिए उल्टी वाला उल्टी बिनाई, धागे पीछे दो फंदे एक साथ। अब देखिए लास्ट में फिर दो फंदे दो का एक। इस तरीके से आपको बाईस फंदे रहने तक बीनना है। देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस, टोटल छत्तीस फंदे में हम बाईस फंदे रहने तक इस तरीके से बीनेंगे। अब देखिए इसका बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना उल्टी वाला बिना बिना सीधी वाला सीधी बिनाई, धागा आपने और उल्टी वाला बिना बिना सीधी वाला सीधी बिनाई। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से सीधी साइड फर्स्ट फंदा बिना बिना धागा आपने और एक फंदा उल्टा दो फंदे एक साथ, धागा आपने और उल्टे वाला उल्टा बिनाई, धागे पीछे दो फंदे एक साथ। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से बुनते हुए बिना का लास्ट में आ चुकी हूँ। यह आपको बाईस फंदे पूरी होने के बाद बिना फंदे घटाए हुए बीनना है। अब देखिए ये दो फंदे एक साथ, बाईस फंदे पूरा हो चुका है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह दूनी बाईस फंदे होने के बाद बिना फंदे घटाए हुए बीनना है इस तरीके से। तीस फंदे में आपका बाईस फंदे इधर साइड हैं, चौदह फंदे इधर साइड हम घटा रहे हैं। ये आप साइज का हिसाब से कम ज़्यादा भी इस तरीके से फंदे रखकर बना सकते हैं छत्तीस की जगह, और ये जो चौदह फंदे हैं इसकी जगह भी और ऊपर का बाईस फंदे की जगह भी साइज का हिसाब से ये कम ज़्यादा करा सकते हैं। किस तरीके से ये कम ज़्यादा करा कर ये किसी भी साइज में बना सकते हैं। देखिए ये एक कॉलम है, इसमें हम पांच कॉलम बनाएंगे, दो तीन चार पाँच, मतलब ये पांच कॉलम बनाने के बाद ये पंद्रह इंच आता है। फ्लेक्सिबल होने की वजह से ये हरारी पंद्रह सोलह सत्रह जिसकी सर की गोला है उस तक ये आ जाता है। देखिए बहुत ही फ्लेक्सिबल होता है और ये टोपी आसानी से किसी भी साइज में भी बना सकते हैं। अब देखिए इधर साइड जो हम चौदह फंदे घटा रहे हैं, ये प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठाते हुए चौदह फंदे इधर से उठा देना है और फिर टोटल छत्तीस फंदे आपको बना देना है। अगर ये किसी भी साइज में बनाना चाहते हैं तो आप फंदे कम ज़्यादा भी करा सकते हैं। आप चाहे तो जो पांच कॉलम हम इसमें बनाएंगे इसकी जगह आप छः कॉलम सात कॉलम भी बना सकते हैं सर की गोलाई का हिसाब से। इस तरीके से ये आसानी से किसी भी साइज में बनकर आता है। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए लास्ट में आ चुकी हूँ। प्रत्येक चेन में एक एक बार फंदे उठाकर आपको इसका ऊपर चौदह फंदे उठा देना है और फिर टोटल छत्तीस फंदे बना देना है। अब देखिए इसमें छत्तीस फंदे हैं, मैं गिनकर भी दिखाती हूँ।
देखिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, अठारह दूने छत्तीस। इस तरीके से छत्तीस फंदे होने के बाद इसका बैक साइड से दिखा रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना ये साइड से आपको सारी फंदे सीधी सीधी बनानी है। तो देखिए इसी तरीके से सारी फंदे सीधी सीधी बिनते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। ये इसका बैक साइड है। बैक साइड से सारी फंदे सीधी सीधी बिनने के बाद लास्ट का एक फंदा उल्टा। अब देखिए फिर इसकी सीधी साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना यहाँ से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है। इसी तरीके से जिस तरीके से हम नीचे का कॉलम बनाए हैं उसी बात को रिपीट करनी है। लास्ट में फिर दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक सीधी साइड से इस तरीके से बिनने के बाद इसका बैक साइड से फिर आपको डिजाइन चेंज करके बिनना है। देखिए बैक साइड से फर्स्ट फंदा बिना बिना ये साइड से फिर आपको सारी फंदे उल्टी बिनाई बिनना है। मतलब देखिए जिस तरीके से नीचे का कॉलम में हम बैक साइड से डिजाइन चेंज कर रहे हैं इसमें भी हम इसी तरीके से बनाएंगे। बैक साइड से सारी फंदे उल्टी बिनाई। अब देखिए इसकी सीधी साइड से इसी बात को रिपीट करनी है। मतलब देखिए यहाँ से यहाँ तक जिस तरीके से ये कॉलम बनाए थे उसी तरीके से इसका ऊपर इसी बात को रिपीट करते हुए बेनना है। इसी बात को रिपीट करते हुए आपको पांच कॉलम बनानी है। मतलब आपको सर की गोलाई का हिसाब से इसी तरीके से बीनते जाना है। आप चाहे तो एक बार सर में लगाकर भी चेक कर सकते हैं। इसमें मैं पांच कॉलम बना रही हूँ। अब देखिए इसका ऊपर किस तरीके से बीनते आ रही हूँ वो बात फिर मैं एक बार दिखाती हूँ। देखिए फर्स्ट फंदा बिना बिना दो फंदे एक साथ डिजाइन का धागा अपनी और एक फंदा उल्टा, फिर डिजाइन का दो फंदे एक साथ, फिर एक फंदा उल्टा। इसी बात को आपको रिपीट करनी है। अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। दो फंदे एक साथ, धागा अपनी ओर, एक फंदा उल्टा, लास्ट में दो फंदे बाकी होने के बाद दो फंदे दो का एक, इस तरीके से। मतलब देखिए छत्तीस फंदे में हम चौदह फंदे घटा रहे हैं, बाकी का बाईस फंदे इधर साइड है। मैं गिनकर भी दिखाती हूँ। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस फंदे। इतने होने के बाद बैक साइड से दिखा रही हूँ। फर्स्ट फंदा बिना बिना ताकि पीछे सीधी फंदे आपको सीधी बिन देना है, धागा अपनी और उल्टी में बिना बिना, फिर सीधी फंदे सीधी उल्टी में बिना बिना, इसी बात को आपको रिपीट करते हुए बिनना है। अब देखिए इसी तरीके से मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। धागा अपने और उल्टा वाला बिना बिना, सीधी वाला सीधी बिना, उल्टा वाला बिना बिना, सीधी वाला सीधी बिना, इसी तरीके से आपको बनानी है। अब देखिए इसकी सीधी साइड से धागे पीछे दो फंदे एक साथ, उल्टा वाला उल्टी बिना, दो फंदे एक साथ, उल्टी वाला उल्टी बिना, इसी बात को आपको रिपीट करनी है। इसी तरीके से मैं लास्ट में आ चुकी हूँ। यह आपको बाईस फंदे बाकी होने के बाद बिना फंदे घटाए हुए बिनना है, उल्टी को उल्टी बिनाई, ताकि पीछे सीधी को सीधी, इसी तरीके से।
अब देखिए ये छोटा और बड़ा साइज का बनाने के लिए ये छत्तीस फंदे की जगह कम ज़्यादा रख सकते हैं और ये चौदह फंदे जो बाकी है इसकी जगह भी कम ज़्यादा घटा सकते हैं। इधर जो बाईस फंदे हैं इसकी जगह भी फंदे आप कम ज़्यादा रख सकते हैं छोटा और बड़ा साइज का बनाने के लिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, चौदह फंदे ये आपको प्रत्येक चेन में एक एक बार उठाते हुए फिर यहाँ से आपको चौदह फंदे उठा देना है और टोटल फिर छत्तीस फंदे बना देना है। अगर आप छोटा और बड़ा साइज का बनाना चाहते हैं तो जितनी आप फंदे घटाए हैं उतनी फंदे इस तरीके से उठाकर जितनी शुरू में आप फंदे लेकर बनाए थे उतनी फंदे फिर इसका ऊपर बना देना है। मैं शुरू में छत्तीस फंदे लेकर बनाई थी इसलिए मैं यहाँ से चौदह फंदे उठाकर फिर छत्तीस फंदे बनाने वाली हूँ। अब देखिए मैं इसी तरीके से फंदे उठाकर लास्ट में आ चुकी हूँ। देखिए इस तरीके से। अब देखिए ये मैं पांच कॉलम का सर की गोलाई का हिसाब से बना रही हूँ। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच। आप चाहे तो ये कॉलम ज़्यादा बनाकर छोटा और बड़ा साइज का भी बना सकते हैं और फिर फंदे कम ज़्यादा कराकर भी छोटा और बड़ा साइज का ये टोपी बना सकते हैं। देखिए नीचे में बॉर्डर आता है। अब देखिए इस तरीके से ये सर की गोलाई का नाप भी मैं दिखा रही हूँ। ये आठ इंच का है, मतलब ये बॉर्डर बिनने के बाद ये हरारी सात इंच का आसपास में आ जाता है। क्या है कि बॉर्डर थोड़ी टाइट होता है इसकी वजह से। ये देखिए ये सर में ये हरारी पंद्रह, सोलह और ये सत्रह जिसकी सर की गोला है उस तक ये आराम से आ जाता है। ये फ्लेक्सिबल होता है इसकी वजह से। मैं ये किसी भी साइज में किस तरीके से बनानी है डिटेल में फिर बताती हूँ। देखिए यहाँ से यहाँ तक छत्तीस फंदे हैं। छत्तीस फंदे में हम चौदह फंदे कटा रहे हैं। ये छत्तीस फंदे की जगह फंदे कम ज़्यादा करा सकते हैं और ये जो चौदह फंदे हम कटा रहे हैं इसका जगह भी फंदे कम ज़्यादा करा कर ये कोलम का आकार गड़बड़ करा सकते हैं। अब देखिए इसका लेंथ भी मैं आपका दिखाती हूँ। देखिए ये छः इंच का बनकर आ रहा है। क्या है कि इसका ऊपर हमारा बॉर्डर आता है। देखिए मैं यहाँ से भी नाप कर दिखाती हूँ, ये छः इंच का आता है और इसका नीचे में हमारा बॉर्डर आता है। बॉर्डर हरारी एक से डेढ़ इंच तक का आता है। आप चाहे तो ये बॉर्डर का लंबाई भी गड़बड़ करा सकते हैं। अब देखिए एक कोलम ये हरारी तीन इंच का है, देख सकते हैं ये एक कोलम हरारी तीन इंच का है। ये टोपी छोटा और बड़ा साइज का बनाने के लिए एक कोलम का लंबाई बढ़ा सकते हैं और फिर एक कोलम का संख्या बढ़ाकर ये छोटा और बड़ा साइज में आसानी से बना सकते हैं। इसमें मैं पांच कोलम बना रही हूँ। देखिए एक कोलम, दो कोलम, तीन कोलम, चार कोलम, पांच कोलम। आप चाहे तो बड़ा साइज का बनाना चाहते हैं तो छः कोलम, सात कोलम भी बना सकते हैं। ये पंद्रह से सत्रह इंच जिसकी सर के गोला है उस तक ये आराम से आ जाता है फ्लेक्सिबल होने की वजह से। अब देखिए इसका बैक साइड से दिखा रही हूँ। बैक साइड से आपको सारी फंदे बंद करनी है, एक फंदे बिनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है।
फिर एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर का फंदे हम बंद करेंगे। एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, फिर एक फंदे बीनना है, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, थोड़ी खींचना है। अब देखिए ये इस तरीके से बनकर आ चुका। अब देखिए ये एक कोलम में हमारा पंद्रह चैन है, पर इसका ऊपर एक कोलम से आपको बीस फंदे उठाकर इसका ऊपर आपको हंड्रेड फंदे उठा देना है। देखिए किस तरीके से हंड्रेड फंदे उठाएंगे, एक, फिर दूसरी चेन में भी एक बार उठाएंगे, तीसरी में आपको एक में से दो बार उठा देना है। अब देखिए किस तरीके से पीछे का चेन से एक बार उठा देना है और आगे और पीछे का चेन लेकर एक बार उठा देना है। इस तरीके से एक में से दो बार उठाने हैं। देखिए एक एक चेन में एक एक बार उठाएंगे, एक दो चेन में एक एक बार, तीसरी में एक में से दो बार। फिर देखिए दो चेन में एक एक बार, एक, और ये दो चेन में एक एक बार, तीसरी वाले में एक में से दो बार, एक बार, फिर इसी में से फिर एक बार, इस तरीके से। फिर इसमें एक बार, फिर इसमें एक बार, फिर इसमें एक में से दो बार। इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर फंदे आपको उठा देना है, एक बैक चेन से और एक फ्रंट और बैक का दोनों लेकर। देखिए इस तरीके से एक कोलम में मैं बीस फंदे उठा रही हूँ। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, दस दूनी बीस। इस तरीके से आपको प्रत्येक कोलम से बीस फंदे उठाकर इसका ऊपर हंड्रेड फंदे उठा देना है। मतलब आप बाकी का गोल टोपी में जितनी फंदे लेकर आप बनाएंगे उतनी फंदे इसका ऊपर रखना है। इतनी सी बात है, फंदे आप कम ज़्यादा करा सकते हैं। अब देखिए इस तरीके से फंदे उठाने के बाद इसका ऊपर आपको बॉर्डर बीनना है। अब देखिए बॉर्डर किस तरीके से बीनेंगे। ये इसका बैक साइड है, बैक साइड से इसका ऊपर बीनना है। फर्स्ट फंदा बिना बिना ताकि पीछे एक फंदा सीधा फिर एक फंदा उल्टा, इसी तरीके से एक सीधी एक उल्टी बीनकर इसका ऊपर आपको बॉर्डर डिजाइन बनानी है, वन बाई वन का रिब डिजाइन। इसी तरीके से इसी बात को आपको रिपीट करनी है, सीधी और उल्टी दोनों साइड से एक सीधी एक उल्टी बीनते हुए। देखिए मैं लास्ट में आ चुकी हूँ, एक सीधा एक उल्टा बीनते हुए। अब देखिए मैं इसी बात को रिपीट करते हुए इतनी बीन चुकी हूँ, ये आप कम ज़्यादा भी बीन सकते हैं बॉर्डर में। ये टोपी सिर्फ बीस ग्राम धागे से एक घंटे का अंदर अंदर बनने वाला topi ka design आज मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। आप भी जरूर ट्राई करें दोस्तों, शेयर करना मत भूलिए। मैं इसी तरीके से यूनिक और लेटेस्ट वीडियो लेकर आती हूँ। अब देखिए इतनी होने के बाद इसका ऊपर का फंदे आपको बंद करनी है। देखिए उल्टी फंदे आपको उल्टी बीनना है, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, फिर सीधी वाला फंदे सीधी, पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है। इसी तरीके से इसका ऊपर का फंदे आपको बंद करनी है।
अब देखिए मैं इसी तरीके से इसी बात को रिपीट करते हुए इसका ऊपर फंदे बंद करती हूँ। सारी फंदे बंद करते हुए मैं बिनाई का लास्ट में आ चुकी हूँ। एक फंदा उल्टा, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, फिर एक फंदा सीधा, फिर पीछे का फंदे इसी का ऊपर से गिरा देना है, थोड़ी खींचना है और ये धागा कट करके लक लगा देना है। धागा थोड़ी लंबे रखकर आप कट करिएगा, यहाँ से यहाँ तक आपको सिलना है। देखिए दोनों साइड का एक एक चेन लेते हुए इसका ऊपर हम सिलाई करेंगे। देखिए इधर साइड का एक चेन और इधर साइड का एक चेन। अब देखिए दोनों साइड का इसी तरीके से चेन वाला डिजाइन लेकर आपको सिलाई करना है। अब देखिए सिलाई करने के बाद आपको इधर का एक राउंड आपको सिलना है। एक राउंड सिलने के बाद फिर इधर साइड एक दो बार नट लगा देना है। आप चाहे तो इसका ऊपर पम पम लगा कर भी ये सजा सकते हैं। पहनने के बाद बहुत ही सुंदर नजर आता है, इसलिए मैं आपसे शेयर कर रही हूँ।